अमेरिका की मरीन कॉप्स में सिख अफसर को अब पगडी पहनने के इजास्त भी लए है करीब धाई सो साल के इत्हास में पहली बार ऐसा होनी जा रहा है अमेरिकी सेना में कारिरत एक सिक अफसर को अब अपनी पगड़ी पहनने के अजासत मिल गई है यूएस मरीन कॉप्स के लेटिनन सुखबिंदर तूर जो पछले पांच साल से इसके लिए संगर्श कर रहे थे उन्हें अब रोजाना की ड्यूटी के दोरान पगड़ी पहनने के अजासत दे दी गई है न्यूएक टाइम्स के खबर के मताबिक मरीन कॉप्स में ऐसा पहली बार हुआ है जब किसी को अपनी धार्मिक भावना के सम्मान को देखते हुए ऐसी छूप दी गई है लेटिनेंस उबीर तूर का कहना है कि अब पहले की तरह अपने देश और अपनी धार्मिक भावनाओं में से किसी एक को चुनने की मजबूरी उनके सामने नहीं होगी साथ ही वो दोनों को एक साथ लेकर आगे बढ़ सकते हैं अमेरीकी सेना में लंबे समय से इस तरह की छूट देनी की चच्चाएं जारी है अमेरीका से इदर बिटिन, कैनिडा, ऑस्ट्रेलिया में अब सिख सेनिकों को इस तरह की छूट दी जाती है लेकिन अमेरीका की मरीन कॉपस के 246 साल के इतिहास में ये पहली बार है जब किसी को पगड़ी पहनने के इजाज़त दी जाएगी इसी के साथ ही पगड़ी पहनने पर कुछ सक्त नियम भी लागू किये गए हैं लेटनेंट तूर को अपनी रोजाना की ड्यूटी के दौरान पगड़ी पहनने के इजाज़त होगी लेकिन किसी हिंसा गृस्त जगह पर ड्यूटी लगानी है तो वो ऐसा नहीं कर पाएंगे साथ ही अगर किसी यूनिट की सरमेनी होनी है तो वहाँ फुल ड्रेस के तहट इसके इजाज़त नहीं मिलेगी लेटनेंट तूर का कहना है कि अभी उन्हें इस मामले में कुछ जीत मिली है लेकिन आगे की लड़ाई अभी जारी है लेटनेंट तूर ने साल 2017 में मरीन जॉइन की थी तभी से उन्हें पगड़ी रखने को लेकर कई तरह की दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था